नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चंस हैं HP set के लिए उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और ये प्रश्न हालांकि कम हो सकते हैं, लेकिन प्रश्न से किस तरीके से हमने प्रश्न को तैयार करना है वो चीज़ बहुत ज़रूरी होती है। तो इसीलिए परीक्षा से पहले जो आपके मॉक टेस्ट है उनको करना बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि हमें परीक्षा में जो प्रश्न है वो किस तरीके से पूछे जाते हैं उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी मिल जाती है। हालांकि आप सब लोगों ने, मैं समझता हूं कि बहुत सारी परीक्षाएं दी होंगी और एचपी की जो अभी सेट की परीक्षा है ये भी आपके लिए कोई बड़ी परीक्षा नहीं होने जा रही है, क्योंकि अगर आपकी तैयारियाँ अच्छी हैं तो आप इसको अच्छे से क्रैक कर सकते हैं। तो आज हम लगभग 25 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और उन 25 प्रश्नों को हम विस्तार से जानेंगे कि उसमें एक प्रश्न से हम भिन्न प्रश्नों को कैसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और शुरुआत करते हैं प्रश्न नंबर एक से। पहला प्रश्न है, देखिए, पाणिनि ने किस ग्रंथ के द्वारा भाषा को एक रूप एक रूप देने का प्रयास किया है? तो देखिए, प्रश्न को सही तरीके से पढ़ना होता है। सबसे पहली चीज़ प्रत्येक परीक्षा को क्रैक करने के लिए यही चीज़ होती है कि हम जब भी प्रश्न को देखते हैं तो हम एक्साइटमेंट में बहुत सारे प्रश्न गलत करके आते हैं और परीक्षा के बाद हम पछतावा करने लग जाते हैं कि यार ये प्रश्न तो मुझे आता था और ये मैंने गलत कर दिया। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही होती है कि आप जो भी प्रश्न है उसको ध्यान से पढ़ें, ठीक है। तो पहला जो प्रश्न है, देखिए, पाणिनि ने किस ग्रंथ के द्वारा भाषा को एक रूप देने का प्रयास किया है? तो देखिए, अष्टाध्यायी, महाभाष्य, भाषा योग वशिष्ठ या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, इस प्रश्न का जो सही उत्तर होना चाहिए था वो था आपका अष्टाध्यायी, क्योंकि पाणिनि की जो एकमात्र रचना इन रचनाओं में से है वो है अष्टाध्यायी। जबकि महाभाष्य किसकी रचना है? ये पतंजलि की है, ठीक है। और भाषा योग वशिष्ठ की अगर हम बात करें तो ये किसका है? रामप्रसाद निरंजनी का है। क्लियर है? तो इस तरीके से ये क्या है, सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर एक। क्लियर है दोस्तों? चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि ग्रिम नियम का संबंध किससे है? तो देखिए, ग्रिम जो नियम है ये किससे संबंधित है? बोली विज्ञान, अर्थ विज्ञान, कोश विज्ञान या फिर स्वनिम विज्ञान। तो देखिए, जो ग्रिम का नियम है ये है आपका स्वनिम विज्ञान से संबंधित। तो स्वनिम विज्ञान के संबंधित बहुत सारे नियम हैं, है ना, उनके बारे में आपको जान जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहला जो नियम है वो किसका है? ग्रिम नियम है, ठीक है। तो चलिए अब अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। आधुनिक काल में गद्य का आविर्भाव सबसे प्रधान घटना है, यह कथन किसका है? तो देखिए, आधुनिक काल के बारे में यह प्रश्न पूछा गया है कि उसका जो आविर्भाव हुआ है या यूं कहें आधुनिक काल का आगमन जो हुआ है उसको लेकर के ये चीज़ किसने कही है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहाँ पर पूर्ण आगे गलती से टाइप हो गया है, इसको आप रहने दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल। हिंदी साहित्य के इतिहास इनका जो प्रमुख ग्रंथ है वहां से ये पंक्तियां उठाई गई हैं और आधुनिक काल के संदर्भ में इन्होंने ये चीज़ कही हुई है, ठीक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास बहुत ज़रूरी है, उनके कथनों को एक बार आप जरूर देख लें। हमने अपनी जो नेट की सीरीज़ के लिए था वहाँ पर हमने डिस्कस इनके जो महत्वपूर्ण कथन है उनके बारे में किया हुआ है। अगर आपने वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप परीक्षा से पहले एक बार उन्हें ज़रूर देख लें, क्योंकि शुक्ल बेहद ही महत्वपूर्ण हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं।
शुक्ल जी ने साहित्य इतिहास में काल विभाजन किस आधार पर किया है? तो देखिए ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो साहित्य इतिहास है उसको अलग अलग साहित्यकारों ने अलग अलग तरीके से विभाजित करने की कोशिश की है, अलग अलग नामकरण किए हैं, तो नामकरण से प्रश्न बनने की संभावना रहती है, ठीक है। और कब से कब तक उन्होंने काल को विभाजित किया है ये भी बहुत बड़ा प्रश्न बनता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए शुक्ल जी ने साहित्य इतिहास में काल विभाजन किस आधार पर किया है, ये प्रश्न पूछा है। तो शुक्ल का जो इतिहास का काल विभाजन था देखिए वो था आपका प्रवृत्ति के आधार पर। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर होना था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, हिंदी साहित्य सम्मेलन की स्थापना कब हुई? तो देखिए यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, खासकर सेट की परीक्षा में अगर आपने एनालाइज किया होगा परीक्षा को तो बहुत बार ये जो आपके जितनी भी संस्थाएं हैं यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। देखिए हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग है ना, इसका, इसको पढ़ते ही ये याद आ जाता है कि प्रयाग में और 1910 में किसके द्वारा, मदन मोहन मालवीय के द्वारा, ठीक है। तो 1910 इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। देखिए जितने भी यहाँ पर चार मैंने और जो विकल्प रखे हैं चारों, इनमें से अठारह सौ संतानवे में क्या हुआ था, जो प्रमुख चीज़ हुई थी, काशी नागरी जो प्रचारिणी पत्रिका थी उसका प्रकाशन यहाँ से आरंभ माना जाता है अठारह सौ संतानवे से। जबकि अठारह सौ तिरानवे में क्या हुआ था, काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी, ठीक है। 1915 देखिए आखिरी में, तो 1915 में हुआ था आपका दक्षिण भारत हिंदी प्रचार, ठीक है। तो इस संस्था की स्थापना किसने की थी, महात्मा गांधी ने मद्रास में, ठीक है। तो 1915, तो चारों की चारों जो भी आपके सन हैं देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे प्रश्न हमेशा पूछा जाता है, तो इसके बारे में जानकारी होना जरूरी है। नेक्स्ट है देखिए सुजान कुमार किस सूफी प्रेमाख्यान का नायक है? तो देखिए सुजान कुमार, यहाँ पर जो सूफी काव्यधारा के कवि हैं या उनकी जो प्रमुख कृतियाँ हैं उनके बारे में अक्सर प्रश्न पूछा जाता है, या तो उनको कालक्रम अनुसार रखने को जो उनकी कृतियां हैं उनको कालक्रम अनुसार पूछा जाता है, या फिर उनकी जो रचना है उसके बारे में पूछा जाता है, या फिर उनकी भाषा के बारे में प्रश्न पूछा जाता है। तो अगर भाषा की बात करें सूफियों की तो वो थी अवधी भाषा, ठीक है। और जो प्रमुख सूफियों में कवि माने जाते हैं वो जायसी जी हैं, और उनका जो पद्मावत है वो बहुत महत्वपूर्ण है। उसके जो जितने भी खंड हैं पद्मावत के, है ना, तो उनको भी कई बार आपको क्या है क्रम अनुसार लगाने को कहा जाता है। तो पूरा का पूरा सूफी काव्य को आपने जो उनकी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो पढ़ के ज़रूर जाना है। तो देखिए सुजान कुमार जो है वो किस सूफी प्रेमाख्यानक का नायक है, ये है आपका चित्रावली का, ठीक है। तो चित्रावली में देखिए एक जो राजकुमार होते हैं सुजान और राजकुमारी चित्रावली की कथा इसमें चलती है। मधुमालती में कौन है, ये मनोहर है इसका नायक, ठीक है। इंद्रावती का जो राजकुमार है, ठीक है। तो वैसे करके इसके जो हैं अलग अलग जो नायक हैं। ठीक है, तो अगला है देखिए प्रश्न संख्या सात, निराला की कौन सी कविता अनामिका में संकलित नहीं है? तो देखिए जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं वे भी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, चाहे आपकी कोई भी परीक्षा हो, है ना, उनकी जो रचनाएं हैं, खासकर जो भी मैंने यहाँ पर रखी हैं, देखिए चारों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो प्रश्न ये पूछा गया है कि अनामिका में इनका इनकी जो संकलित कविता नहीं है वो कौन सी है? तो देखिए अनामिका इनका पहला ही काव्य संग्रह है और इसमें इन्होंने अलग अलग जो कविताएं हैं, बहुत सारी इनकी कविताएं इसमें क्या हैं, संग्रहित संकलित हैं। ठीक है, तो तोड़ती पत्थर, राम की शक्ति पूजा, सरोज स्मृति या फिर जूही की कली। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर चार, देखिए जूही की कली। तो ये किसमें है? ये है परिमल में, जबकि तोड़ती पत्थर, राम की शक्ति पूजा और सरोज स्मृति किसमें है? ये आपके अनामिका में है। अनामिका जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि पहला ही इनका काव्य संग्रह है। ये कब लिखा था इन्होंने? देखिए ये 1923 में। ठीक है, तो उसके बाद देखिए कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो जूही की कली है उसका प्रकाशन वर्ष कब है, है ना। ये इनकी प्रथम कविता है 1916 में परिमल में, फिर इसको संकलित किया गया। ठीक है, वहीं अगर हम राम की शक्ति पूजा की बात करें, ठीक है, तो ये 1936 में लिखी है और सरोज स्मृति इनकी कब की है? ये है 1935 की। ठीक है, तो इसके आधार पर ही आपने प्रश्नों को याद रखना है। इस तरीके के ही प्रश्न पूछने की ज़्यादातर संभावना बनती है। ये धीरोदात्त नायक के गुण नहीं हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रश्न में पूछा क्या गया है कि धीरोदात्त जो नायक हैं उसके गुण कौन से नहीं हैं। तो ये वाली बात आपको जो आपका काव्यशास्त्र है या साहित्य शास्त्र है, जहाँ पर आप काव्य के बारे में पढ़ते हैं, उसमें अच्छे से दिया होगा। ठीक है, जो आपका नाटक है या रूपक जिनको कहते हैं, देखिए जिसके उनके भेद आते हैं आगे, रूपक के दस भेद हैं, जबकि आपके उपरूपक के कितने भेद हैं, अठारह भेद हैं। तो रूपकों के अंतर्गत जो नाटक आता है, नाटक में आपके जो नायक हैं तो उनको चार भागों में विभक्त किया गया है। कौन कौन से वो भाग हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर धीरोदात्त नायक के गुण पूछे हैं। देखिए सबसे पहले बात जो उसमें नहीं होते गुण है वो हम देख लेते हैं। वो आपका देखिए विकल्प नंबर दो और चार होगा, कलाप्रिय, सुखी तथा मृदुल स्वभाव का। तो ये धीरोदात्त नायक के गुण नहीं है। जबकि चौथा जो है देखिए उग्र दर्प से पूर्ण तथा आत्मश्लाघी, मतलब आत्म प्रशंसा करने वाला वो नहीं होता है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें क्या हैं, ये उसके गुण नहीं है। जबकि पहला और तीसरा देखिए अपनी बात का निर्वहन करता है, मतलब जो वो कहता है उसको पूरा करता है। और साथ ही साथ तीसरा जो है देखिए वो इसका गुण है आत्म प्रशंसा न करने वाला, क्योंकि जो धीरोदात्त नायक होते हैं वो आत्म प्रशंसा नहीं करते हैं। चलिए ये तो बात हो गई कि इस प्रश्न से संबंधित कि नायक के गुण नहीं है। अगर हम बात करें कि नायक के जो चार प्रकार हैं वो कौन-कौन से हैं, तो सबसे पहले आपका धीरोदात्त आता है। तो धीरोदात्त नायक कैसा होता है देखिए, जो आत्म प्रशंसा न करने वाला हो, अपनी बात को, जो कही बात को उसका निर्वहन करे, ठीक है, उसके साथ साथ वो क्षमाशील होता है, गंभीर होता है और सुख और दुख से क्या है, अप्रभावित रहने वाला होता है और अपने कार्य में स्थिर रहता है, स्वाभिमानी स्वभाव का होता है। ये बड़ी सारी चीज़ें किसमें होती हैं, धीरोदात्त नायक में होती हैं। तो ये पहला नायक हो गया। दूसरे जो नायक होते हैं देखिए वो होते हैं आपके धीर ललित, जो कला प्रिय होते हैं, सुखी तथा मृदुल स्वभाव के होते हैं। तो ये किसके अंतर्गत आते हैं, ये आते हैं आपके धीर ललित। जबकि तीसरे जो हैं धीर प्रशांत, तो इसमें आपके जो क्षत्रियेतर होते हैं वो आते हैं। खासकर कुछ लोग इसमें ब्राह्मणों को रखते हैं, इसका ब्राह्मण अर्थ लेते हैं और एक तरीके से सामान्य गुणों से युक्त होते हैं, वही इसमें आते हैं धीर प्रशांत में। जबकि चौथा जो आखिरी है देखिए धीरोद्धत, तो धीरोद्धत जो नायक होते हैं वो होते हैं आपके जो उग्र स्वभाव के या फिर दर्पपूर्ण, आत्मश्लाघी और अहंकारी, चपल, तो इस तरीके के जो लोग होते हैं जो मायावी हैं वो किस में आते हैं, आपके धीरोदात्त नायक के श्रेणी में आते हैं। आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा नहीं है। तो देखिए आठवीं अनुसूची में जो भाषा शामिल नहीं है वो कौन सी है इसमें से, चाहे पंजाबी, सिंधी, भोजपुरी या फिर नेपाली। तो जो आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा नहीं है वो है आपकी भोजपुरी। अन्य जो तीन हैं वो क्या हैं, आपकी आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाएं हैं। तो आठवीं अनुसूची में कुल मिलाकर कितनी भाषाएं हैं, बाईस भाषाएं हैं। हो सकता है इस तरीके से पहले पूछा जाए कि प्रारंभिक जो आरंभ में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल थी, तो ये चौदह ही थी। ठीक है, पंद्रहवीं इसमें सिंधी बनी और उसके बाद तीन अलग जोड़ी गई। वो आप विस्तार से अगर जानना चाहते हैं तो हमने इसके ऊपर पूरा का पूरा लेक्चर तैयार किया हुआ है कि कब वो तीन जोड़ी गई और उसके बाद चार अगले जो संशोधन के जरिए इसमें शामिल की गई हैं। ठीक है, तो कुल मिला के ये बाईस इस तरीके से बनती हैं। उसके कुछ एक ट्रिक्स हैं, वो भी मैंने वहाँ पर अच्छे तरीके से बताई हुई हैं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, कौन सी रचना आत्मकथा नहीं है? तो यहाँ से देखिए आत्मकथा पूछा है, नहीं है। ठीक है, माटी की मूर्तें, क्या भूलूं क्या याद करूं, एक कहानी यह भी, ठकुरी बाबा। तो इनमें से देखिए पहला और जो चौथा है ये क्या है, ये आपके रेखा चित्र हैं, इसलिए यही क्या है इसका सही उत्तर होगा एक और चार। जबकि क्या भूलूं और क्या याद करूं ये किसका है, ये आपका हरिवंश राय बच्चन जी का है और इनके आत्मकथा चार भागों में विभक्त है। ठीक है, ये वाला प्रश्न ugc net की परीक्षा में भी इस बार पूछा गया था। हो सकता है इनके चारों को भी आपको क्रम अनुसार रखने को कहा जाए, हो सकता है कि ये यूं पूछा जाए कि इनके दूसरे या तीसरे जो आत्मकथा के भाग हैं उनके क्या शीर्षक हैं। ठीक है, तो इस तरीके से भी प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है। एक कहानी यह भी, तो ये किसका है, मन्नू भंडारी की है। ठीक है, ये भी क्या है, आत्मकथा है और ये ugc net और सेट दोनों के जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल हैं ये सारी रचनाएं, है ना। माटी की मूर्तियां रामवृक्ष बेनीपुरी की रेखा चित्र हैं और ठकुरी बाबा ये किसका है, महादेवी वर्मा का है। ठीक है, तो क्लियर है। आगे हम देख लेते हैं अगला प्रश्न, आह वेदना मिली विदाई पंक्ति प्रसाद के किस नाटक की है? तो देखिए प्रसाद के जो भी नाटक हैं उनकी जो प्रमुख पंक्तियां हैं उनको परीक्षा में पूछे जाने की संभावना अत्यधिक रहती है। तीन इनके जो नाटक हैं देखिए वो पाठ्यक्रम में शामिल हैं, ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त। तो इनमें से ही पंक्तियां पूछी जाती हैं और ध्यान रहे कि इनको आप एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर पढ़ के जाएं। तो ये वाली जो पंक्तियां हैं देखिए ये है स्कंदगुप्त नाटक से, और स्कंदगुप्त नाटक के कौन पात्र इसको कहती है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, अर्थोपक्षेपक के कितने प्रकार होते हैं। यहाँ से देखिए इस तरीके से प्रश्न ही बनता है, या अर्थोपक्षेपक पूछ लिया जाता है, या नाट्य संधियाँ पूछ लिया जाता है, या आपका कार्यावस्थाएं पूछ ली जा सकती हैं, या फिर आपकी जो अर्थ प्रकृतियां हैं उनके बारे में प्रश्न बनने की संभावना बनती है। ठीक है, ये तो ये पांच प्रकार के होते हैं। कौन कौन से हैं देखिए, सबसे पहले आता है इसमें विष्कम्भक, दूसरे नंबर पर प्रवेशक, फिर तीसरे नंबर पर चूलिका, चौथे नंबर पर अंकास्य और पांचवें पर आता है आपका अंकावतार। तो पांच प्रकार हैं इसके। तो सबसे पहली बात तो यही आता है आपकी अंक जो आपका अर्थोपक्षेपक होता क्या है। तो देखिए ये एक नाटक के जो तत्व हैं, सबसे पहला जो कथावस्तु का भेद है नाटक के तत्वों में, ठीक है, उसके अंतर्गत ये चीज़ें आती हैं। ठीक है, जो आपके नाटक है देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो हम रंगमंच के ज़रिए नहीं दिखा सकते हैं। ठीक है, मतलब सामने हम उसको नहीं दिखाते। ऐसी चीज़ें जो सूचना जिनकी दी जाती है वही क्या कहलाते हैं आपके अर्थोपक्षेपक कहलाते हैं। जो तो सामने घट रही है घटना है वो क्या है, दृश्य है, लेकिन जो पीछे से सूचनाएं दी जा रही हैं वो क्या है, वो आपका अर्थोपक्षेपक कहलाता है। इनको सूचियाँ भी कहते हैं। ठीक है ना, तो ये पांच प्रकार के होते हैं। विस्तृत तरीके से इनको अगर आपने जानना है दोस्तों तो यहाँ पर मैं आपको नहीं बता पाऊंगा अभी, क्योंकि हमारा लेक्चर इसमें बहुत लंबा हो जाएगा। पांच प्रकार होते हैं, मैंने बता दिया आपको, पांच पांचों के पांचों प्रकार हैं। एक बार आप इनको ज़रूर सर्च कर लीजिएगा, चाहे नेट के ज़रिए, चाहे आपके पास कोई भी पुस्तक हो वहाँ से आप इसको देख लें। अगर आपके पास काव्यशास्त्र की कोई पुस्तक होगी तो यहाँ पर आपको ये अच्छे से मिल जाएगा। आई ए रिचर्ड्स की रचना नहीं है, तो देखिए आई ए रिचर्ड्स की जो रचना नहीं है देखिए वो कौन सी है, science and poetry, practical criticism, the sacred wood, selected essays. तो जो आपका काव्यशास्त्र है देखिए या साहित्य शास्त्र है, वहाँ से प्रश्न या तो रचना के आधार पर पूछा जाता है, या फिर उन्होंने कौन से सिद्धांत दिए हैं उनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है, या फिर आपका इनके जो इनकी जो रचना है उनको क्रमानुसार रखने को कहा जाता है, या फिर रचनाकारों को क्रमानुसार रखने को कहा जा सकता है। तो यहाँ पर रिचर्ड्स की जो रचना नहीं है देखिए वो है आपका द सेक्रेड वुड और सेलेक्टेड एसेज। तो ये किसकी है, ये है टी एस इलियट की। कब कब लिखी गई हैं ये भी आप एक बार परीक्षा से पहले ज़रूर पढ़ के जाएं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। दिल फिगार प्रेमिका के पास किन चीज़ों या चीज़ को लेकर नहीं जाता। तो सबसे पहली बात तो यही है कि दिल फिगार जो है वो किस कहानी का नायक है या पात्र है। तो दिल फिगार जो है देखिए ये मुंशी प्रेमचंद की जो कहानी दुनिया का सबसे अनमोल रतन है ना, जो देशभक्ति परक इनकी कहानी है, छोटी सी कहानी है, उसको आपका मौका मिले तो ज़रूर उसको पढ़ पढ़िएगा कभी, ठीक है। तो वो अपनी प्रेमिका के पास किन चीज़ों को लेकर नहीं जाता, तो दिल फिगार तो ये है, लेकिन इसकी प्रेमिका का नाम भी पूछा जा सकता है कि उसकी प्रेमिका का नाम क्या था, तो वो थी दिल फरेब, ठीक है ना। तो वो किन किन चीज़ों को लेकर नहीं जाता है ये पूछा है। देखिए कैदी के आंसू की बूंद, या फिर बहुमूल्य रत्न, या फिर लहू का आखिरी कतरा, या फिर सती की चिता की राख। तो कौन सी चीज़ है जिसको लेके वो नहीं जाता है? तो सबसे सही उत्तर जो इसका होगा देखिए वो विकल्प नंबर दो होगा, ठीक है।
बहुमूल्य रतन लेकर या आभूषण लेकर वो उसके पास नहीं जाता है, क्योंकि वो तो उसके दिमाग में पहले से खुद भी नहीं होता कि इन चीज़ों को वो दुनिया का सबसे अनमोल रतन मानती है। तो दुनिया का सबसे अनमोल रतन उसने किस चीज़ को माना है, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। और इन जो भी चीज़ें वो लेकर उसके पास जाता है, इनको भी क्रमानुसार पूछा जा सकता है कि सबसे पहले कौन सी आई, बाद में और लास्ट में किसको पहुंचाया। तो देखिए, सबसे पहले वो जाता है कि एक जो कैदी है उसके आंसू की बूंद को अपनी प्रेमिका के पास लेके जाता है, लेकिन वो उसे मना कर देती है कि ये अनमोल चीज़ नहीं है। दूसरी बारी वो फिर से जाता है तो वहाँ पर उसको क्या मिलता है, फिर जो सती स्त्री है उसकी चिता की राख वो लेके जाता है। उस वो भी उसको इनकार कर देती है कि ये चीज़ भी सबसे अनमोल नहीं है। और आखिर में जब वह इस चीज़ से निराश होकर अपने प्राण त्याग देता है तो वहाँ पर उससे कोई मिलता है, है ना। फिर वो बोलता है कि हिंदुस्तान में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको इस इसका आ, सही समाधान मिलेगा। तो वहाँ पर जब अपने देश की आ, के लिए लड़ते हुए जो सैनिक है, जो सिपाही है, है ना, उसके जिस्म से बहा लहू का एक एक जो कतरा, उसकी आखिरी जो बूंद है वो गिर रही है, जब वो देखता है उसको उठा ले जाता है और उसको समझ आ जाता है कि सबसे दुनिया का अनमोल रत्न अगर कोई चीज़ है तो वो क्या है, वो लहू का आखिरी कतरा ही है। क्लियर है? ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, क्रमानुसार रखने को कहा गया है। देखिए, सबसे पहले है झूठा सच, ये कब लिखा था, उन्नीस सौ अट्ठावन और साठ में, ठीक है ना। फिर धरती धन ना अपना, जगदीश चंद्र का है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, दलित लेखक हैं। और ये इसको कब लिखा था, ये लिखा था 1972 में, जबकि तमस भीषम साहनी का है, ये 1973 में लिखा था। और जिंदगी नामा, ये कृष्णा सोबती का उपन्यास है, ये कब लिखा था इन्होंने, उन्नीस सौ उन्यासी में। तो सही क्रम होना था आपका विकल्प नंबर दो। ठीक है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि हमें जो क्रमानुसार जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें दिक्कत होती है, तो इसका जो सही तरीका याद करने का वो यही है कि आप इनको बार बार पढ़ते रहें, कभी नोट डाउन करते रहें, या फिर दूसरे व्यक्ति के साथ, अपने स्टूडेंट्स के साथ, अपने जो सहपाठी हैं उनके साथ डिस्कस इसको करते रहें, तो आप अच्छे तरीके से इनको समझ सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित काव्यकृतियों का सही अनुक्रम बताइए। तो प्रिय प्रवास ये 1914 में लिखा था, जबकि साकेत 1931 में, कामायनी 1935, ठीक है, और कुरुक्षेत्र ये आपका 1946 में था। ठीक है, तो ये इनका क्या है, बिल्कुल सही क्रम है। नेक्स्ट है देखिए, शब्द रचना में किसका योगदान नहीं होता, मतलब शब्दों को बनाने में कौन सी चीज़ ऐसी होती है जिसका योगदान नहीं होता है। प्रत्यय ये बहुत ज़रूरी है शब्दों के लिए, इनके बिना शब्द बनने की संभावना कम रहती है, क्योंकि प्रत्यय जो है शब्द रचना में होता है। धातु, धातु भी ज़रूरी है, ठीक है, योगदान होता है धातु का भी। पद, ठीक है, तो उपसर्ग, तो उपसर्ग का भी है, तो पद अपने आप में क्या है, एक शब्द है, ठीक है ना, तो इसलिए विकल्प नंबर तीन इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। सूरदास जब अपने विषय का वर्णन शुरू करते हैं तो मानव अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे दौड़ा करता है और उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपों की रूपकों की वर्षा होने लगती है, संगीत के प्रवाह में कवि स्वयं बह जाता है। प्रस्तुत पंक्तियां सूरदास के संबंध में किसने कही हैं? तो देखिए सूरदास के संबंध में मैं हमेशा से एक चीज़ कहता हूं कि सूरदास के संबंध में जो आपके जितने भी महत्वपूर्ण चार स्तंभ हैं भक्तिकालीन, उनके बारे में क्या कहा जाता है, फिर आपका केशव के बारे में, अमीर खुसरो के बारे में, इनके बारे में, या फिर आपका विद्यापति के बारे में, इनके बारे में शुक्ल जी क्या कहते हैं ये बहुत ज़रूरी है, या फिर अन्य विद्वान क्या कहते हैं ये बहुत ज़रूरी है, ये प्रश्न पूछे ही जाते हैं। और आलोचकों में हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामस्वरूप चतुर्वेदी और आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनसे प्रश्न पूछने की संभावना ज़्यादातर बनती है, और साथ ही साथ बच्चन सिंह से भी, है ना। तो यहाँ पर देखिए सूर के संबंध में ये पंक्तियाँ किसने कही हैं, तो ये कही हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए किस उपन्यास का संबंध अप्रवासी जीवन से है, और बीच में हो गया है तो ये इसको आपने काट देना है। किस उपन्यासकार का संबंध या उपन्यास का संबंध अप्रवासी जीवन से है, तो ये है देखिए आपका लाल पसीना अभिमन्यु अनंत, जिन्हें मॉरिशस का क्या कहा जाता है, प्रेमचंद भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये इसका सही उत्तर होगा लाल पसीना, है ना। तो ये आपका जो प्रवासी साहित्य लगा है वहां से प्रश्न है। अगला प्रश्न है देखिए, भूषण और देव ने शब्दों का बहुत अंग भंग किया है और कहीं कहीं गढ़ंत शब्दों का व्यवहार किया है, यह कथन किसका है? तो देखिए ये है आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन। ये बात इन्होंने कही थी किसके संबंध में, वैसे आपका जो बिहारी सतसई जो बिहारी के ऊपर इन्होंने बात कही थी, वहाँ पर बीच में ये पंक्तियाँ आती हैं। तो जहाँ पर इन्होंने बिहारी के बारे में कुछ चीज़ें कही हैं, वहाँ बीच में इन्होंने ये वाली पंक्तियाँ कही हुई हैं शुक्ल जी ने। हिंदी साहित्य के इतिहास की पुस्तक में आपको ये चीज़ मिल जाएगी। अगला प्रश्न है देखिए, भीष्म साहनी के नाटकों का सही क्रम क्या है? तो देखिए इसको याद करने की एक सिंपल सी ट्रिक है, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपने इसको सिंपली ऐसे याद रखना कि जितने भी भीष्म साहनी के नाटक हैं वो सबके सब उसमें क्या हो, हो जाते हैं, समाहित हो जाते हैं। तो ट्रिक ये है कि देखिए हाक मामू दया, हाक का मतलब होता है आवाज़, जैसे हमारे लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं हाक लगाना, किसी को आवाज़ लगाना। तो देखिए हाक मामू को देके आ, इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हैं। हा से हानुष और क से कबीरा खड़ा बाजार में, माँ से माधवी और मुँह से मुआवजे, दे से क्या है आपका रंग दे बसंती चोला, ठीक है, और आ से आलमगीर। तो इस तरीके से आपने इसको याद रखना है। तो सही जो इसका उत्तर होना था विकल्प नंबर एक ही होना था। देखिए हानुष, माधवी, मुआवजे और आलमगीर। तो यहाँ से अगर इनके ही नाटक पूछते हैं तो इनको आपको सन के अनुसार याद रखने की जरूरत नहीं है। सिंपली अगर आपने ये ट्रिक भी याद कर ली तो आपको ये याद हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, हिंदी साहित्य के अस्सी वर्ष किसकी कृति है? तो जितने भी ये यहाँ पर मैंने रचनाकार रखे हैं नीचे देखिए, ये सब के सब क्या हैं, ये प्रगतिवादी जो आपके या यूं कहें जो मार्क्सवादी हैं, ठीक है, चिंतक हैं, ये आलोचक हैं, मार्क्सवादी आलोचक, उनके नाम यहाँ पर लिए गए हैं। तो कई बार परीक्षा में प्रश्न इस तरीके से भी बनता है कि मार्क्सवादी आलोचक कौन सा है, कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले नाम आता है मार्क्सवादी आलोचकों में प्रकाश चंद्र गुप्त जी का, ठीक है, वो भी आपने याद रखना है। बाकी ये सब के सब क्या हैं, ये भी आपके मार्क्सवादी ही हैं। तो यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि हिंदी साहित्य के 80 वर्ष किसकी कृति है, तो ये है आपकी देखिए विकल्प नंबर चार शिवदान सिंह चौहान की, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ चौवन में इन्होंने लिखी थी। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। असत्य कथन आपने बताना है। नंद दुलारे वाजपेयी ने सर्वप्रथम छायावाद को मानवीय और सांस्कृतिक प्रेरणा के रूप में व्याख्यायित किया, तो सही बात है। और वाजपेयी को समन्वयशील, स्वच्छंदतावादी एवं सौष्ठववादी आलोचक माना जाता है, तो ये भी बिल्कुल सत्य बात है। नेक्स्ट आता है रीति और शैली इनकी आलोचनात्मक कृति है, जबकि रस सिद्धांत नहीं। तो ये पंक्ति क्या है, गलत है, क्योंकि रस सिद्धांत भी नंद दुलारे वाजपेयी की ही कृति है, आलोचनात्मक कृति, ठीक है। नंद दुलारे वाजपेयी शुक्लोत्तर युग के प्रमुख आलोचक हैं, तो ये बात भी क्या है, सही है। क्लियर है, तो विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, वाक्य रसात्मक काव्यम पंक्ति किसकी है, तो ये है विश्वनाथ की, ठीक है। विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। और विश्वनाथ का समय कब था, चौदहवीं शती, ठीक है। और चौदहवीं शती का भी पूर्वार्ध कई बार ये परीक्षा में पूछे जाते हैं क्रमानुसार, जो भी हमारे जो काव्यशास्त्र के विद्वान हैं, ठीक है, इनके बारे में पूछा जाता है क्रमानुसार भी इनको रखने के लिए। तो विश्वनाथ चौदहवीं शती के पूर्वार्ध में हुए हैं और इनकी जो प्रमुख कृति है देखिए वो है साहित्य दर्पण, जिसमें कितने परिच्छेद हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए आखिरी प्रश्न की ओर देखते हैं कि निम्नलिखित उपन्यासों को उनकी विषय वस्तु के साथ सुमेलित करना है। ये प्रश्न मैंने उठाया है जो प्रीवियस ईयर के ugc net की परीक्षा में इसको इस तरीके से पूछा गया था। तो अपना मोर्चा ये छात्र आंदोलन से है, देखिए मुझे चांद चाहिए तो ये रंगमंच और सिनेमा से है। दिलो दानिश तो ये मुस्लिम संस्कृति से है, जबकि अनामदास का पोथा किस है, किससे संबंधित है देखिए इसकी विषय वस्तु ये है आपका औपनिषदिक आख्यान से, ठीक है। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था। तो ये तो थे दोस्तों पूरे के पूरे 25 प्रश्न, और इन प्रश्नों से किस तरीके से और प्रश्न बन सकते हैं ये मैंने आपके सामने पूरी की पूरी डिस्कस किया। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक आपको डाउट्स हैं या आपको लगता है कि इन प्रश्नों से कुछ और प्रश्न बनने की संभावना है तो वो और भी बेहतर है आपके लिए। और एक बार फिर से Hindi Sahitya warta परिवार की तरफ से आप सब लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं पेपर के लिए कि आप अच्छे से करके आएंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, शुक्रिया, जय हिंद।